है अग्याइब बेलकम तू बेबे करनंदा अग्रिकचर कर्मी आज किस वीडियो में बात करेंगे आई सीजर काउंसलिंग गौजार प्रेस्ट के लिए कौन को से डाकुमेंट्स की आवर सकता होगी इसमें कुछ डाकुमेंट्स आपके पास में होंगे अगर कुछ डाकुमे करें उनको अभी आप कंप्रिट करवा सकते हैं जो काउंसल में अतना बत्त नहीं मिलता है यह पूरे कंप्रिट कर सके हैं इसके पहले बात करें कुछ और बेसे के बारे में जैसा कई विद्धार्थ यहां पर परिसाने डेली मैसेज करते हैं रहिक कार्ड के बारे में तो आपका इसी बीक में जो है आज आएगा ठीक है रहे हैं कार्ड आश्यार में एक और में कॉर्स होता है और सबसひलां टिए अगर आप देखेंगे तो 2022 में फ्रसार्थ में के बेस चांसिलिग आप सबीने देखाऊगा हमने पहले दो वीडियो बना कि दिए भी यूटूब पर आप देख सकते हैं यानि कितने मार्स पर ब्याच्व सेलेक्शन आपको हो सकता है अगर उतने मार्स आपकी लाई कर रहा है अगल बगल में तो आप यह लिए अच्छे मार्स हैं उन सबी के लिए ठीक चुक्क अच्छेनमर पर हैं तो आपके तक यहां पर होंगे तुलाव में यहां पर बात करेंगे आपके जो है टुकुमेंट्स के बारे में कौन सी आप को डॉक्प में आप आपको जब भी कोलेगे वहां पर आपको और ले करकी जाना होता है ठीक हर साल विद्धर यूट्यूब पर नए आते हैं तो वीडियो बनाना जरूरी होता है पहले यहां पर बात करेंगे आपके पास में 10 की और लिडिंग मार्शीट यहां पर होगी 10 की और यहां पर सेकंड बात करेंगे 12 की 10 और 12 की दोनर की ओरिजिनल मार्शीट होने चाहि णज्मारेंगे तो आपके पास में आधार कार्ड़ भी होगा ठीक है आधारफ होना चाहिए अगरन बात करें यंद और फूर नम्मर पड़ति को झालेज से ही आपका बनता है अगर आप UR categories हैं नहीं लगता है इसके बाद अधर आप जो है कि यह भी आपको बनवाना हो रहा है कि कई बच्छे मोस्टी फॉस्ट टाइम हो सकता है एक्जाम करें कि यह अभी तक उनोंने कहीं भी जो है अडमेशन नहीं लिया होगा तो उनको इनकी डाकुमेंट्स के आपर सकता नहीं होगी लेकिन अगर आप आई सियर में जाएंगे किसे भी कॉलेज उनिवेस्टे में तो आपको इन डाकुमेंट्स जरूवत बढ़ेंगे एक तो हो सकता है आप पास मूल निमास ना हो का सर्टिबिकेट ना हो ठीक है बाद में कुछ डाकुमेंट्स में आपके और लेडी होंगे तो यह आपको जरू चलिए अब यहाँ पर बात करेंगे आपका इनकम सर्टिबिकेट ठीक सेवन नम्मर पर एक आपका इनकम सर्टिबिकेट इनकम सर्टिबिकेट हम लोग नाम देता है हिंदी में आए परमारपत्र ये है आपका क्या आए परमारपत्र टेक इसके बाद इसके बाद यहांपर आप देखते हैं कि जिस कॉलेज से आपने लांस्ट एजूकेशन जैसे ट्वल्थ पास किया है तो यहां पर आपका टीशी ट्रांसपर सर्टिफिकेट एंड कॉलेज लीविंग सर्टिफिकेट कुछ लोग उसको सी यल्सी भी कहते हैं यह फिर शिक हम लोग बोलते हैं माईग्रेशन लेकर के किसी इवर्स्टि में तो यह आपको डॉक्रूमर्स तब आपको इसकी आवर सकता पड़ेगी ठीक है इसको आप बात करेंगे नाइन्थ नंबर पर अगर आपने गयफ हुआ है तो यहां पर आपका लगेगा गयफ सर्टिफिकेट अब गयफ सर्टिफिकेट अब माली एक साल का ड्रॉप लिया हुआ है जैसे अगर सपोस्ट दौर पर मालो आप 2023 में लेरे आइसे कांसलिंग में ठीक है कॉलिज में और आपने टेन पस्टू यानि जो ट्वेल्थ पास किया वो 2022 में किया था तो उनको एक साल का यह गयफ सर्टिफिक बनवाना पड़ेग अगर आपने 2023 में अभी हाली में ट्वल्थ पास किया है और आपने तुरंद क्रेट कर लिया तो आपको यह बर्माना आबर सकता नहीं होगी यह गयफ सर्टिफिकर जो होता है यह गयफ सर्टिफिकर यह एक स्टाम पेपर आता है दस बीस पचास रुपए का जैसे भी आप पास किया है तीन साल का हमारा गयफ है तब तक मैं पृतियों की परिच्छन पारी करता था इस तरहीं की लिख देंगे तो आप गयफ सर्टिफिकर जो है वह बन जाएगा जडरूरी होता है बताने कितना आप आपने कहां लिया है हो सकता है तीन साल बार बिद्धार थी कर पर होता है बीए कर्च पर उनको अग्री कर्ष्टम जाना होता है तो तीन साल कर गया फो तो भी चलेगा खोई दिक्कत नहीं है अब यहां पर बात चलते हैं नेक्स्ट पाइंट के बारे में नम्म्म टैंध नम्म एक आपका है कभी-कभी मांग लेते हैं यो लोग मेडिकल चर्टिफिकेट आप फिट है कि नहीं है हलाकि यह कोवेट के दौरान बहुत ज्यादा चला था मेडिकल अपको अब यह जो है मांग लेते हैं और जब यह बाद में उन्वेस्टिम अलट में लेटर के डाकुमंट वेरिफिकेशन के बात तो इसकी आवद सेक्टा आपको पर जाते हैं तो यह कुछ अगर आपको प्रवलम हो तो मुझे कमेंट करेंगे बाद मा को बता देंगे ठेक है चुकि आपके पास में यह और जरूरी है हो ना और अगर आपके डाकुमेटस नहीं है तो जो भी इनकंपलिक हूं है वो यहाँ पर बनवा सकते हैं ठीक है तो मैं आसा करता हूं चीजें आपको समझ में आई होना हुगी कि आमने आपको जानकर्य दी है डाकुमेटस की बारे मैं प्रमेयसायल इंकम सेर्टिफिट टीसी माइग्रेस सर्टिफिकेट गेफ सेर्टिफिकेट और मेडिकल सेर्टिफिकेट कुछ आगर प्रब्लम हो तो देजार चोई कमेंट करिएगा मिलते हैं अगले वीडियों में और हम वीडियों तभी बनाएंगे जब आपका का इसले बार 2022 में चार चरण में आपकी काउंसलिंग में तीक हो सकता इस वार भी एसा होगा ठीक है कि एसा जैसा जैसा स्टैप में जो चीज होगी जैसे नोटिफेक्स आएगा आपको इंपर्टेंट वीडियो मिल जाएंगे किस तरीके समय काउंसलिंग भाग लेना है काउंसलिंग के लिए हमें क्या करना है अभी फिलाल काउंसलिंग बारे में आपको बिल्कुल भी सोचना नहीं है लेकिन कार्ड आता है आपको तरण वीडियो बना करके दिया जाएंगा बिलते में जार से एक लिए वीडियो में तरफ नहीं है बहुत बहुत धन्वाद